हेलो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है that is Merz Price voltage balance system for transmission line and bus bars. ये जो स्कीम है ये ट्रांसमिशन लाइन की प्रोटेक्शंस के लिए यूज की जाती है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो डिप्लोमा के एग्जाम हो या जेई के एग्जाम हो, और ये इंटरव्यू का भी क्वेश्चन बनता है। तो ये जो है ये एक सिंगल लाइन डायग्राम है Merz Price voltage protection balance system की, और इसमें दो आइडेंटिकल सिटी, सिटीज यूज किए गए हैं, ये सिटी वन और सिटी टू, और ये दो रिलेज के सीरीज में कनेक्टेड है। City one and city two दो रिलेज के सीरीज में कनेक्टेड है, लेकिन ये इस तरह से कनेक्टेड है ये सिटीज कि ये फेज अपोजिशन में है। अब अंडर हेल्दी कंडीशंस क्या होता है कि जो करंट लाइन के एक तरफ से एंटर कर रहा है और जो लाइन के दूसरी तरफ से बाहर निकल रहा है ये इक्वल रहेंगे। सो अगर ये इक्वल रहेंगे तो इक्वल एंड अपोजिट वोल्टेज जो है वो सिटीज में जो कि सेकेंडरी है उनमें इंड्यूस होगी, और क्योंकि ये इक्वल है फेज अपोजिशन में भी है तो जो हमारे रिलेज हैं इनमें से कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। लेकिन अगर फॉल्ट हो जाता है तो क्या होगा कि जो एक सिटी है उसमें से जो करंट फ्लो करेगा वो ज्यादा हो जाएगा दूसरे के मुकाबले में। तो ऐसे में क्या होगा कि ये जो रिलेज है इनमें सर्कुलेटिंग करंट फ्लो करेगा। अब जब ये सर्कुलेटिंग करंट फ्लो करेगा तो इसकी वजह से रिलेज जो है ये ऑपरेट करेंगे और ये दोनों के दोनों ब्रेकर्स को ऑपरेट करके उनको ट्रिप करवा देंगे। ये ब्रेकर भी ट्रिप हो जाएगा और हमारा ये ब्रेकर भी ट्रिप हो जाएगा, और इस तरह से हमें प्रोटेक्शन मिल जाता है। दोस्तों ये जो हमारी स्कीम है इसकी कुछ फीचर्स हैं कि इसकी जो प्रोटेक्शन है वो बहुत ही इंस्टेंटेनियस होती है, साथ के साथ हो जाती है, और इसको आप रिंग मेन सिस्टम में भी और पैरेलल फीडर सिस्टम में भी यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस स्कीम के डिसएडवांटेजेस की। तो इसका जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है वो ये है कि जो सिटीज को बैलेंस करना है वो बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ये सिटीज काफी दूर हैं। तो जो सिटी वन में जो वोल्टेज है और जो सिटी टू पॉइंट पे जो वोल्टेज रहेगी उसमें काफी डिफरेंस आ जाता है लॉसेस की वजह से। तो ये सिटीज को बैलेंस करना मेन प्रॉब्लम होती है। तो इसकी वजह से 33 केवी के ऊपर की वोल्टेज लाइंस के लिए हम इसको यूज नहीं करते हैं। दूसरी इसकी प्रॉब्लम जो है वो ये है कि इसमें चार पायलट वायर यूज होंगी, तीनों फेसेस के लिए तीन वायर और एक वायर पायलट वायर रिले के लिए।
तो ये पायलट वायर जो है काफ़ी लंबी रहेगी क्योंकि हमें लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइंस के लिए यूज़ करना है। मान लीजिए ये पाँच किलोमीटर है या दस किलोमीटर है या जो भी डिस्टेंस है तो वो पायलट वायर का कॉस्ट की वजह से ये सिस्टम जो है, ये स्कीम जो है, ये बहुत एक्सपेंसिव हो जाती है। थर्ड डिसएडवांटेज ये है कि अगर ये पायलट वायर बीच में से ब्रेक कर गई कहीं पे तो ये जो स्कीम है ये काम नहीं करेगी। और साथ में चौथा डिसएडवांटेज इसका ये है कि इसमें टाइम डिले नहीं है। अब इस स्कीम का जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है वो है कैपेसिटिव करंट्स की वजह से। होता क्या है कि जब फॉल्ट होता है तो बहुत ही हैवी वोल्टेज करीब करीब हज़ार वोल्ट के करीब वोल्टेज प्रोड्यूस होती है। तो इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा हैवी कैपेसिटिव करंट जो है वो इन पायलट वायर्स में फ्लो कर सकता है। तो ये जो कैपेसिटिव करंट है ये रिलेस का फॉल्स Operation करवा के भी ट्रिपिंग करवा सकता है। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। अब ये जो कैपेसिटिव करंट का जो डिसएडवांटेज है इसको दूर करने के लिए एक स्कीम है जिसको कहते हैं Baird Hunter compensated pilot wire scheme. इस स्कीम में क्या करते हैं कि जो ये पायलट वायर्स होंगी इनको एक इंसुलेटेड मेटल शीट से हम कवर कर देंगे, सराउंड कर देंगे और उसको जो उसकी लेंथ है उसके आधे हिस्से से हम काट देंगे उस शीट को। मान लीजिए ये यहाँ से यहाँ तक जो भी लेंथ रही होगी उसको सेंटर से हम दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। सो हमारे पास क्या होगा, हमारे पास दो इक्वल लेंथ के दो कंडक्टर्स हो जाएँगे, वो मेटल शीट के जो वायर के ऊपर मेटल शीट वो। तो ये क्या करेगा, जो चार्जिंग करंट दोनों साइड से आ रहा है वो बराबर हो जाएगा, एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। और इस तरह से ये जो कैपेसिटेंस है जो रिलेज को इफेक्ट करने वाली है, हमने इसको यहाँ से डाइवर्ट कर दिया। तो आपने देखा ये प्रोटेक्शन किस तरह से काम करता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। Thank you very much, thanks for watching, keep learning, keep growing.